बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं पालक पनीर बना रही हूँ, देखिए। ये अच्छी कौली पालक है, देखिए, एकदम मोटी मोटी और बोले तो सख्त नहीं है, देखिए कौली बोलते ना, एकदम ताज़ी फ्रेश है, देखिए तो मेरा दिल बोला आज पालक पनीर बनाना बोल के। तो मैं इसको अच्छा तीन से चार पानी से धो ली, देखिए, कौली है इसके खाली मैं डंडियों को खाली तोड़ी, देखिए, हाथ से कटने करी। अच्छा मैं इसमें कढ़ाई में एक आधी कढ़ाई पानी डाली, देखिए, आधी कढ़ाई पानी डाल के उसको अच्छा पानी को बुन के बुन के आते, देखिए। अब पानी को एकदम पकता ना तो वैसा मैं पके बाद पालक को अच्छा धो के छन्नी में रख के उसको अच्छा पाँच मिनट रख रही हूँ, देखिए इसको। पाँच मिनट के बाद मैं इसको निकाल के बताती हूँ आप लोगों को। अच्छा मिला रही हूँ, देखिए इसको नीचे ऊपर नीचे ऊपर अच्छा मिलाई, पाँच मिनट रखी उसको मैं, पकने दी उसको। पाँच मिनट के बाद मैं बर्फ़ के पानी में डाल रही हूँ, देखिए इसको बर्फ़ निकाल के थोड़ा फ्रिज में से थोड़ा बर्फ़ ली मैं, लेके उसमें थोड़ा पानी डाली, डाल के उसको कम से कम इसको पाँच मिनट रख देती हूँ। देखिए मैं तो जब तक मैं प्याज बघार लेती हूँ। ये देखिए मैं तीन चमचे तेल डाल रही हूँ। तेल को अच्छा गर्म होने देती हूँ। देखिए तेल डाले ना इसमें पा, पालक पनीर में ज़रा अच्छा रहना तेल तो ज़बरदस्त रहता। आप बटर में भी पका सकते पालक पालक पनीर तो मैं तेल में बना रही हूँ। तेल को अच्छा गर्म होने दी। देखिए उसके बाद मैं आधा चमचा ज़ीरा डाली, एक बड़े साइज़ की प्याज को चॉप करी। देखिए मैं प्याज और ज़ीरे को ज़रा लाल कर ली। इसमें दो चमचे अदरक लहसुन है देखिए तो फ्रेश पीसी देखिए मैं एक डल्ला लहसुन, एक बड़े साइज़ की अदरक को पीस ली, पेस्ट बना ली उसको। अदरक और लहसुन को अच्छा उसको मैं पीस के उसको धीमे चूल्हे पे छोड़ दी देखिए। तो ये कोतमीर की डालियाँ रहते देखिए, पीछे के काड़ियाँ रहते ना तो वो कोतमीर के एक कोतमीर की डालियाँ हैं, एक छः से सात हरी मिर्ची है देखिए दाल की मैं उसको ठंडे पानी में से निकाल के पीस लिया। देखिए कितना हरिया है। ये बर्फ़ के पानी में डाले ना तो हरिया अच्छा होता पालक पनीर। मैं पाव चमचा इसमें हल्दी डाली देखिए, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लेना। फिर आधा चमचा इसमें ये मिर्ची डाली देखिए, तो मैं हरी मिर्ची डाल के पीसी थी ना तो चुप आधा चमचा डाल रही हूँ मैं इसमें। कश्मीरी लाल मिर्ची नहीं डालना, सादी मिर्ची डाल रही हूँ देखिए। ये देखिए इसमें आधा चमचा मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ, ज़ीरा पाउडर नहीं डाली देखिए, आधा चमचा धनिया पाउडर, थोड़ा एक पाव चमचा बोले तो गरम मसाला डाली देखिए। डाल के उसको अच्छा पंद्रह से बीस मिनट अच्छा भुनी देखिए। कस्तूरी मेथी डाली देखिए इसके अंदर एक दो चुटकी, एक दो टमाटरों को देखिए मैं बीच में से कट करके चार हिस्सों में कट करी, कट करके उसको पाँच मिनट छोड़ दी देखिए मैं थाली ढाप के। पाँच मिनट के बाद जो छिलटा रहता ना उसका निकाल ले रही हूँ देखिए। इसका पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं आप, तो मैं इसको ऐसा कट करके इसके ऊपर के छिलटे निकाल ले रही हूँ देखिए। ये देखिए ये छिलटे फेंक देना तो जो रहता ना तो अच्छा बारीक अच्छा पूरा अच्छा भून लेना देखिए उसको, प्याज को टमाटरों को अच्छा उसको अलग अलग करके।
तो अच्छा गल जाते देखिए वो ऐसा पूरा अगर नहीं भी गले ना तो ऐसा चमचे से ऐसा अच्छा करना उसको पंद्रह मिनट में धीमे चूल्हे पे छोड़ दी थी देखिए उसको अच्छा भून के। उसके बाद ये पालक जो है ना तो उसको पीस ली थी मैं, इसमें हरी मिर्ची और कोतमीर के डंडियाँ डाल के पीसी देखिए मैं। अभी ये इतना उछलता, इसका उछलने का मेरे को डर ही होता पालक पनीर बहुत उछलता हो। तो अब मैं पनीर को कट कर रही हूँ, देखिए देखिए ऐसा कट कर लेना पनीर को। तो ये जो पीसा रहते ना तो ये पीसों को अनामत ऐसा कट कर लेना, देखिए। उसको अगर बगड़ तरीके से कट करें ना तो पूरा फुट जाता हो तो प्यार से कट करना पनीर को। तो ये देखिए इतना कट करी देखिए मैं। उसके बाद ये देखिए इतना उछल रहा था ये, मैं पालक डाले बाद इसको 20 मिनट भुनी देखिए इसको। 20 मिनट भुने तो इतना ये हुआ देखिए वो। उसको ढाल के मैं ढक्कन ढाप के 20 मिनट रखी उसको। उसके बाद मैं और 20 मिनट रखती हूँ। देखिए बहुत उछलता और बहुत अच्छा भुने ना, जितना अच्छा भुने उतना टेस्ट और उतना मज़े का होता देखिए। तो मैं उसको और पंद्रह मिनट भुनी देखिए। उसके बाद मैं ये पनीर को ज़रा तेल में अच्छा उसको तली देखिए, थोड़ा तेल गरम होता बोलते ना, दो हिस्सों में तली, एक तरफ़ इधर पलटाई, एक तरफ़ उधर पलटाई, खाली चुप ज़रा चुरका देना बोलते देखिए वैसा। तो अब मैं इसको देखिए पनीर डाल के उसको प्यार से हिलाना, अगर अपन जल्दी जल्दी हिलाए ना तो पनीर टूट जाता। ये देखिए आधा घंटा होगा, देखिए मैं आधा घंटा हुआ, फिर एक दस मिनट उसको धीमे चूल्हे पे रखती हूँ देखिए मैं। उसके बाद इसमें मैं क्रीम डाल रही हूँ, देखिए आप इसमें चने का आटा भी डाल सकते हैं, कई को बोले तो बाद में पालक पनीर पानी छोड़ता। चने का आटा भी डाल सकते हैं आप, एक चमचा गेहूँ का आटा भी डाल सकते हैं। मैं तो इसमें क्या भी नहीं डाली, इसको भुनी देखिए मैं। अपन अच्छा भुने ना तो इसमें आटा और चने का आटा डालने की ज़रूरत नहीं रहती पालक पनीर में। मैं एक से दो बार घर में बनाए बाद बताती हूँ, देखिए आप लोगों को, मेरे को अच्छा दिखे तो मेरी रेसिपी आप लोगों को देती हूँ मैं। ये देखिए होगा, देखिए अब मैं अच्छा आधा घंटा रखी, फिर उसके बाद दस मिनट धीमे चूल्हे पे छोड़ दी। देखिए इतना मज़े का और इतना टेस्ट सहरी में रोटी के साथ खाए तो क्या ज़बरदस्त दिखा।